आजकल जब बजार से हम लोग वेजेटेबल्स लेके आते हैं तो कहीं न कहीं मन में ये डार जरूर होता है कहीं ऐसा तो नहीं ये वेजेटेबल्स और फ्रूट्स भी संक्रमेत हैं किसी ऐसे वेक्ती ने इसे छुआ है जिसे शायद कोरोना हो सकता है तो how do we take care of this? बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है वो साबूर और पानी से दो रहे हैं ऐसा बिलकुल नहीं करना है तो क्या करना है? वेजेटेबल्स और फ्रूट्स की जो स्केन होती है वो पोरस होती है और अगर आप इसे साबूर के पानी से दोते हैं तो नाचुली वो इसके अंदर तक जा सकती है तो क्या करना चाहिए? पहली बात तो ये समझ लीजे केवल गुंगुने पानी से दोने से आप 90 से पंचानवे यानि कि from 90 to 95% of whatever residues there are on these fruits जो भी इसके उपर है चाहे वो पेस्टिसाइड हो, इंसेक्टिसाइड हो, कोई विक्टीरिया हो आप उसे वाश ओफ कर सकते है और तुभी डबली श्योर एक बोखोटी सी टिप आप फॉलो कीजिए मेरे पास है यहाँ पर बेकिंग सोडा यानि कि मीठा सोडा, खाने वाला सोडा जो होता है एक बोल में पानी भरिये और यह मीठा सोडा, एक टी स्पून मैं इस बोल में मिला दे रही हूँ इसको अच्छे से मिक्स कर दीजे और अब इस पानी में आप अपने फूट्स और वेजिटेबल्स को सोग कर दीजे बस दस मिनट के लिए आप इससे सोग करके रख दीजे फिर से एक बर क्लीन वाटर से वाश कर लीजे जितने भी रेजिडियूस इसके उपर लगे हुए होंगे वो अच्छे से clean हो जाएंगे, wash off हो जाएंगे आपके fruits and vegetables बिल्कुल clean हो जाएंगे and they are absolutely safe to consume now तो धाना कितना असान सा tip अपनी vegetables और fruit के उपर से insecticides, pesticides, chemicals और virus को भी हटाने का